Hello friend, tex invoice बताने जा रहे हैं आपको कि कैसे बनाया जाता है। देखिए हमने जीएसटीएन नंबर लिख लिया है, टेक्स इनवॉइस लिख लिया है। अब आपको मोबाइल नंबर लिखना है। देखिए हम लिखने जा रहे हैं M O V dot mobile number. हम कुछ भी लिख रहे हैं, कोई वास्तविक मोबाइल नंबर नहीं है, बस आपको ऐसे बताने के लिए लिख रहे हैं। देखिए मोबाइल नंबर लिख दिए। अब आपको अपने शॉप का नेम लिखना है, आपको जो दुकान है जिस चीज़ का है उसका नाम लिखना है। जैसे कि मेरा एक सर्विस सेंटर का मान के लिख रहे हैं हिंदुस्तान ऑटो सर्विस सेंटर, एक सर्विस सेंटर का शॉप है। देखिए मैंने लिख लिया हिंदुस्तान ऑटो सर्विस सेंटर। अब इसके बाद आपको डिटेल ऑफ रिसीवर, यानी कि जिसको ये रसीद प्राप्त होगी उसका डिटेल लिखना है, डिटेल्स ऑफ रिसीवर, उसका नेम लिखना है रिसीवर का, एड्रेस, फिर आधार नंबर। अब आधार नंबर लिखेंगे। पहले आपको पूरा टेक्स्ट लिख लेना है, पूरा टेक्स्ट लिख लेना है। उसके बाद आपको डिज़ाइन देना है, कलर करना है। अब देखिए हम लिख रहे हैं सीरियल नंबर, यानी कि जो पर्ची है, पर्ची का सीरियल नंबर क्या है। डेट ऑफ इशू, जैसे कि मैं जब कुछ आप लेने जाते हैं दुकान पे तो जैसे कि आप एक एलईडी बल्ब लिए तो एलईडी बल्ब पे कहता है ना कि वारंटी, आप पूछते हैं वारंटी है तो कहता है एक साल का, तो इसमें डेट लिखा रहता है। डेट ऑफ इशू जो है इस पर ये बताया कि आपका एक साल का जो वारंटी है किस डेट से चालू हुआ है। आप यहाँ लिखेंगे सीरियल नंबर, फिर इसके बाद लिखिए डिस्क्रिप्शन ऑफ प्रोडक्ट कि आपने क्या लिया है, डिस्क्रिप्शन ऑफ प्रोडक्ट। अब आपको क्वांटिटी लिख देना है, फिर रेट लिखेंगे, फिर अमाउंट।
अब आपको थोड़ा नीचे आ जाना है, बीच में कुछ स्पेस छोड़ देना है। देखिए मैं कैसे छोड़ रहा हूँ। अब आपको यहाँ से लिखना चालू करना है। Total invoice amount, total invoice amount आपने लिख दिया। इसके बाद आपको लिखना है अमाउंट। फिर अमाउंट लिखने के बाद आपको जीएसटी उएसटी डालना है, तो आप जीएसटी में पहले C G S T, C G S T, फिर एस जी एस टी। आपको परसेंटेज डाल देना है कि कितना परसेंट लग रहा है। आपको टोटल अमाउंट अब डालना है, टोटल अमाउंट। अब साइन करना, साइन बहुत ज़रूरी है। साइन करते हुए सिग्नेचर। अब इसको बॉर्डर देना है, बॉर्डर पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको जैसा बॉर्डर चाहिए वैसा बॉर्डर ले लेंगे। देखिए मैंने इस तरह का बॉर्डर लगा दिया है। अब इसके अंदर भी सब पे पूरा बॉर्डर देना है अलग अलग। इसको हमने अलग बॉर्डर दे दिया। फिर आप डिटेल ऑफ रिसीवर को अलग बॉर्डर देना है, सीरियल नंबर रिसीव डेट को अलग बॉर्डर देना है। देखिए यहाँ पे हो गया, मैंने इसे क्लियर कर रहा हूँ मैं फॉर्मेट। अब इसे मैं फिर से करूँगा।
अब यहाँ सीरियल नंबर हो गया, description of product, quantity, rate, amount, इसको भी हमें अलग-अलग कॉलम देना है सबको। सीरियल नंबर को मैंने अलग कॉलम दे दिया। अब देखिए डिस्क्रिप्शन ऑफ प्रोडक्ट को हमें पहले मर्ज एंड सेंटर कर लेना है। सेलेक्ट करेंगे, मर्ज एंड सेंटर पे क्लिक करेंगे, देखिए हमारा मर्ज एंड सेंटर हो गया। अब इसे अलग कॉलम देना है, क्वांटिटी को अलग कॉलम देना है, रेट को अलग कॉलम देना है, अमाउंट को अलग, serial number, description, quantity, rate, amount, उनके बाद फिर से आपको दे देना है। अब देखिए हम नीचे आ गए, नीचे टोटल इनवॉइस अमाउंट। देखिए मैं कैसे दे रहा हूँ। आपको बस इसी तरह से सब कुछ सेटिंग करते जाना है, आपको एक अच्छा टेक्स इनवॉइस मिलेगा। अब हमें बैंक डिटेल्स डाल देना है। बैंक डिटेल्स में bank name, IFSC code. अब हमारा जो है टेक्स्ट बन के तैयार हो गया। अब हमें इसे सिर्फ डिजाइन करना है, कलर देना है, फॉन्ट चेंज करना है। देखिए हमने इसे भी मर्ज और सेंटर किया हिंदुस्तान ऑटो सर्विस सेंटर को। अब मैं इसे थोड़ा बोल्ड करके बड़ा कर दूंगा और इसमें कोई अच्छा सा डिज़ाइन ले लूँगा। देखिए एक अच्छा सा डिज़ाइन मैं ले लिया। अब इसे पूरा देखिए दिखाई नहीं दे रहा है पूरा नाम, तो आपको मर्ज एंड सेंटर करना है। देखिए मैंने मर्ज एंड सेंटर किया, पूरा नाम शो होने लगा, हिंदुस्तान ऑटो सर्विस सेंटर। अब आपका कलर देना है। देखिए मैंने कलर दे दिया। इसी तरह से आपको सबका पूरा जितना पर्ची बना है टेक्स इनवॉइस सबको कलर देना है।
देखिए मैंने इस तरह का दे दिया, कलर मैंने बदल दिया। टेक्स इनवॉइस को मैं थोड़ा बड़ा करके और दूसरा कलर देने जा रहा हूँ। देखिए मैंने दूसरा कलर दे दी, देखिए शो नहीं कर रहा है। ग्रीन में वाइट दे दी। वाइट देने के बाद हमारा जो है रसीद पूरी तरह से बन के तैयार हो गया। टेक्स इनवॉइस अब हम कंट्रोल पी पे क्लिक किए। अब यहाँ पे देख लीजिए, हाँ टेक्स इनवॉइस अगर यदि आप प्रिंट कर रहे हैं तो आपको इसी तरह से टेक्स इनवॉइस दिखाएगा।